ऑलवेज welcome साथियों, Digital class हमेशा आपके साथ। दोस्तों जो भी आपको स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल का कंटेंट अब तक पढ़ाया गया है, इस वीडियो में पढ़ाया जाने वाला है, वो सभी कंटेंट आप पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड कर सकते हैं, फोटोकॉपी करा सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ साझा कर सकते हैं दोस्तों, जिससे उन्हें भी बेहतर कंटेंट और क्वालिटी मिल सके। यदि दोस्तों आपको कोई डाउट रहता है, कंफ्यूजन हो दोस्तों, कंपटीशन से रिलेटेड डाउट हो, तो आप उससे सॉल्यूशन के लिए हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। कांटेक्ट लिंक आपको हमारे वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों। हम कोशिश करेंगे जल्दी से जल्दी आपके डाउट क्लियर किए जाएं, आवश्यकता हुई तो उसके लिए अलग से वीडियो बनाकर आपको सॉल्यूशन दिया जाए दोस्तों। जो दोस्त हमारे इस पीडीएफ कंटेंट के लिए हमें फीस देना चाहता है दोस्तों, वो इस नंबर पर पेमेंट कर सकता है एट पेटीएम या एट यूपीआई लगाकर। जो दोस्त फीस देने में समर्थ नहीं है वो हमें लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर कर भी सपोर्ट कर सकते हैं दोस्तों। आपका सपोर्ट बहुत मैटर करता है, क्योंकि आपके सपोर्ट के बिना किसी भी चैनल ग्रोथ इम्पॉसिबल है। चलिए दोस्तों इस वीडियो में जानते हैं biaxial loading on oblique plane. यहाँ दोस्तों हम बाई एक्सियल लोडिंग लेंगे, जो कि एक्स डायरेक्शन में और वाई डायरेक्शन में दोनों तरफ लोडिंग लगेगी दोस्तों, और हमें इस प्रकार ऑब्लिक प्लेन पर स्ट्रेस निकालना होगा दोस्तों। ये कॉपीराइट कंटेंट है बाय Digital class दोस्तों, इसे आप कॉपी नहीं कर सकते, अपने स्पेशल बिजनेस के लिए यूज़ नहीं कर सकते दोस्तों। यदि ऐसा पाया जाता है तो आपके सामने कोई समस्या खड़ी हो सकती है दोस्तों। You can face legal action from us. चलिए दोस्तों अब जानते हैं biaxial loading on oblique plane पर। हमने देखा दोस्तों इस वीडियो में, आप देखेंगे दोस्तों, ये देखो ये बॉडी है, इस पर एक्स डायरेक्शन में सिग्मा एक्स और वाई डायरेक्शन में सिग्मा वाई स्ट्रेस लग रहा है दोस्तों। इस बॉडी की थिकनेस, आप इसे मोटाई कहें चौड़ाई कहें, टी है, और इसकी ऊंचाई जैसा कि आप देख रहे हैं ए बी से प्रदर्शित की जा सकती है दोस्तों। ये हमें इस ट्रायंगल में लेने को इस्तेमाल करने को काम में लेनी पड़ेगी, तो हमें वहाँ इसकी आवश्यकता होगी। अब दोस्तों इस पर थीटा एंगल पर एक ऑब्लिक प्लेन है, इसको हम कट कर लिया दोस्तों, इस सेक्शन को, इसको हम राइट हैंड साइड में अलग से ड्रॉ कर लिया है। अब यहाँ हम देखते हैं दोस्तों ये स्ट्रेस लग रहा था, इसको हमने यहाँ पी से चेंज कर दिया दोस्तों। स्ट्रेस के साथ यहाँ एरिया होता है गुना में, इसलिए हमने इसको पी एक्स से चेंज कर दिया दोस्तों। अब इस पी एक्स को हम कंपोनेंट बना सकते हैं, पी एक्स कॉस थीटा ऊपर की तरफ बनेगा दोस्तों, और पी एक्स का नीचे की तरफ साइन थीटा बनेगा दोस्तों। ये ऊपर पी एक्स कॉस थीटा क्यों बन रहा है दोस्तों, ये हमने पिछली वीडियो में आपको डिटेल में बताया, फिर भी आप जान लीजिए। यदि कोई एंगल जिस घटक के साथ बनता है दोस्तों, जिस भी डायरेक्शन के साथ एंगल बनाते हैं हम, जिस भुजा के साथ, उसके साथ ही वो हमारा क्षैतिज घटक होता है दोस्तों। पी एक्स कॉस थीटा इसलिए ऊपर वाला है क्योंकि एंगल इसी के साथ बन रहा है, और नीचे जो है साइन थीटा दोस्तों, ये इसका वर्टिकल कंपोनेंट है। इस प्रकार ये दोस्तों ट्राइंगल ले लिया हमने, X direction P X load लग रहा है, इसको रिजोल्व कर लिया, इसको कंपोनेंट बना ली पी एक्स कॉस थीटा, और दूसरे का पी एक्स साइन थीटा। इस प्रकार दोस्तों अब हमको वाई डायरेक्शन में जो लोड लग रहा है दोस्तों पी वाई, वाई डायरेक्शन में लग रहा है दोस्तों, इसको भी हम रिजॉल्व कर लेंगे, क्योंकि दोस्तों हम शेयर स्ट्रेस और नॉर्मल स्ट्रेस काउंट कर रहे हैं दोस्तों। इस प्रकार जो एंगल बना हुआ है इस पर तिरछा प्लेन पर जो स्ट्रेस लगता है या लोड लगता है उस, उसको हम या तो क्षैतिज के पैरेलल कर लेंगे या उसके लंबवत कर लेंगे दोस्तों। इस प्रकार हम शेयर स्ट्रेस और नॉर्मल स्ट्रेस काउंट कर पाते हैं, इसलिए हम इसे रिजॉल्व कर लेते हैं। अब पी एक्स को हम रिजॉल्व करेंगे दोस्तों, इसका थीटा बनेगा इस प्लेन के साथ में, तो हमें दोस्तों ये पी वाई कॉस थीटा मिलेगा और ऊपर की तरफ जो नॉर्मल की तरफ डायरेक्शन है दोस्तों यहाँ पी वाई साइन थीटा प्राप्त होता है। इस प्रकार दोस्तों हमें ये डायग्राम समझ में आ गया होगा आपको। ए बी सी ये ट्राइंगल है दोस्तों। इस प्रकार पी एक्स लोड लग रहा है वाई डायरेक्शन में और एक्स डायरेक्शन में, इनको हमने घटक बना लिए, कंपोनेंट बना लिए, इनको रिजोल्व कर लिया दोस्तों। अब हम इन पे स्ट्रेस काउंट करेंगे। देखिए दोस्तों P X is equal to sigma X into A B into T. ये दोस्तों पी एक्स लोड है, ये किसके बराबर है दोस्तों, जो स्ट्रेस लग रहा है और जो स्ट्रेस किस एरिया पर लग रहा है दोस्तों, ए बी पर लग रहा है। ये ए बी सेक्शन है दोस्तों, ये वर्टिकल प्लेन है, इसका एरिया कितना होगा दोस्तों, टी इसकी चौड़ाई मोटाई जो आप कहें थिकनेस है दोस्तों इसकी, तो इससे गुना कर दिया जाता है। ये P X is equal to sigma X into A B into T, या आप कहें, और दूसरा पी वाई है, ये किसके बराबर होगा दोस्तों, sigma Y into B C into T, क्योंकि दोस्तों ये बी सी निचला जो फेस है इस पर लग रहा है, इसकी मोटाई भी उतनी होगी, इसकी थिकनेस टी। तो इस प्रकार P Y is equal to sigma Y into B C into T. इस प्रकार दोस्तों हमें पी एक्स और पी वाई को स्ट्रेस में चेंज करने का ये एक्सप्रेशन मिल गया है, इसे हम आगे इस्तेमाल करेंगे दोस्तों। अब हम जानते हैं normal stress at theta angle बराबर sigma theta is equal to P X cos theta plus P Y sine theta बटे ए सी इंटू टी। ये कहाँ से आया दोस्तों, जैसा कि हम नॉर्मल स्ट्रेस काउंट कर रहे हैं दोस्तों, नॉर्मल स्ट्रेस क्या होता है, उस पर लगने वाला लोड बटे एरिया। इस पर दो लोड लग रहे हैं दोस्तों, ए और सी पर, ए और सी पर दो लोड लग रहे हैं दोस्तों, ये पी वाई साइन थीटा और पी एक्स कॉस थीटा और बटे इसका जो ये दोस्तों एरिया है ए सी इंटू टी। इस प्रकार दोस्तों हमें ये नॉर्मल स्ट्रेस मिल रहा है। इसको हम आगे सॉल्व करते हैं तो पी एक्स की वैल्यू हम पुट कर देते हैं दोस्तों sigma A B into T, जैसा कि आप ऊपर देख सकते हैं ये वैल्यू पुट कर देंगे दोस्तों, और ये टी से टी कट जाता है, कॉमन ले लेंगे दोस्तों। तो हमें आगे इसे सॉल्व करते हैं तो sigma theta is equal to ये सिग्मा एक्स ए बी बटे ए सी इंटू कॉस थीटा। इस प्रकार दोस्तों प्लस में सिग्मा वाई बी सी बटे ए सी साइन थीटा, ये वैल्यू प्राप्त होती है दोस्तों। अब हम इसे रेशियो से चेंज कर लेंगे, इनका कॉस और साइन निकाल लेंगे तो हमें sigma theta is equal to sigma X into cos square theta plus sigma Y sine square theta, ये हमें प्राप्त होते हैं दोस्तों। ये कैसे आए हैं, ए बी बटे ए सी बराबर कॉस थीटा होता है दोस्तों, और बी सी ए सी बराबर साइन थीटा होता है दोस्तों। यहाँ से आप देख सकते हैं यदि थीटा बन रहा है ए बी सी इस ट्राइंगल में दोस्तों, तो इस प्रकार दोस्तों एल ए एल बटे के के ए, लाल बटे कक्का वो फॉर्मूला है दोस्तों। इस प्रकार आधार बटे लंब, लंब बटे कर्ण, कर्ण बटे आधार, इस प्रकार रेशियो चेंज करते हैं साइन कॉस में हमने इस प्रकार से इन्हें चेंज कर लिया है।
Shear stress at theta angle. दोस्तों यहाँ आप देखेंगे अब थीटा एंगल पर हम शेयर स्ट्रेस काउंट कर रहे हैं, is equal to minus P X sine theta plus P Y cos theta बटे ए सी इंटू टी। अब ये दोस्तों माइनस प्लस कहाँ से आया है, जैसा कि हमने साइन कन्वेंशन ले रखा है दोस्तों, जो स्ट्रेस एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लगेंगे वो पॉजिटिव, जो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लग रहे हैं दोस्तों उन्हें हम नेगेटिव काउंट कर कर चल रहे हैं। तो हम देखते हैं टाउ दोस्तों इस प्लेन पर, एसी प्लेन पर टाउ लग रहा है दोस्तों, पी वाई कॉस थीटा, ये स्ट्रेस लग रहा है ऊपर की तरफ ले जाएगा, इसको घुमाने की कोशिश करेगा एंटी क्लॉकवाइज, और नीचे पी एक्स साइन थीटा है दोस्तों, ये बॉडी को क्लॉकवाइज घुमाने की कोशिश करेगा इस प्रकार दोस्तों। और इनका जो एरिया होगा दोनों का सेम वही एरिया है, ए सी, ए सी इंटू टी। इस प्रकार दोस्तों हम ये दोनों प्लस माइनस चेंज कर लेते हैं और एरिया इसका नीचे बटे में ऊपर लगने वाला लोड, जैसा कि जानते हैं शेयर स्ट्रेस शेयर फोर्स बटे एरिया होता है दोस्तों, तो शेयर फोर्स माइनस प्लस हमने साइन कन्वेंशन से कर लिए हैं। ऊपर वाले जो जाते हैं उनको पॉजिटिव, नीचे लेके आ रहे हैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन में उनको नेगेटिव फोर्स काउंट किया है बटे area A C into T. इसी प्लेन पर दोनों फोर्स लग रहे हैं। इनको आगे हम सॉल्व करते हैं दोस्तों, तो पी एक्स और पी वाई की जगह हम वैल्यू पुट कर लेंगे दोस्तों, जो कि हमने पहले यहाँ हमने ड्राइव कर रखी है। ये नीचे P X is equal to नीचे के नीचे जो आप देखेंगे बिल्कुल जो बेस है दोस्तों स्क्रीन का, इसके ऊपर जो वैल्यू है ज़्यादातर हम कोशिश करते हैं आपको वीडियो में वही दिखाने की। P X is equal to sigma X into A B into T, इस प्रकार पी वाई की और पी एक्स की वैल्यू हम इनको रिप्लेस कर देंगे दोस्तों, और इसको आगे सॉल्व करेंगे रिप्लेस कर कर, तो हमें minus sigma X cos theta sine theta plus sigma Y sine theta cos theta ये वैल्यू प्राप्त होती है दोस्तों। तो इन्हें हम आगे सॉल्व करते हैं दोस्तों। तो अब आप देखेंगे यहाँ दोस्तों साइन थीटा के पास कॉस थीटा और दूसरा कॉस थीटा के पास साइन थीटा, ये दोनों वैल्यू आ चुकी हैं। यहाँ दोस्तों इस नोट्स में मिस्टेक है, यहाँ वैल्यू रह गई है दोस्तों, यहाँ वैल्यू आनी चाहिए इसकी कॉस थीटा, आप इसे इग्नोर करें, लेकिन आगे कैलकुलेशन सही है साइन थीटा कॉस थीटा। तो tau theta is equal to minus sigma X minus sigma Y बटे टू साइन टू थीटा। इन दोनों को दोस्तों जो ये अपनी लास्ट वाली इक्वेशन है दोस्तों, इसमें से हमने सिग्मा एक्स और सिग्मा वाई कॉमन ले लिया है और ये कॉस थीटा साइन थीटा को जोड़ दिया है, तो ये two cos theta sine theta बन जाते हैं दोस्तों। तो हम जानते हैं ये साइन टू थीटा के बराबर होते हैं, तो हमें tau theta is equal to minus sigma X minus sigma Y बटे टू साइन टू थीटा प्राप्त होता है दोस्तों। इस प्रकार हमें थीटा एंगल पर शेयर स्ट्रेस प्राप्त हो गया है। अब ये माइनस साइन ये प्रदर्शित कर रहा है दोस्तों, इसकी क्लॉकवाइज डायरेक्शन है। चलिए दोस्तों एक बार फिर से जान लेते हैं थोड़ा। ये बॉडी है दोस्तों, इस पर स्ट्रेस लग रहा है, स्ट्रेस या फोर्स, इसको हमने फोर्स के कंपोनेंट बना लिए हैं, फोर्स के कंपोनेंट बना लिए हैं दोस्तों।
अब इनको पी एक्स ये लोड और स्ट्रेस का रिलेशन हमने स्थापित कर लिया दोस्तों। नॉर्मल स्ट्रेस हम जानते हैं जो नॉर्मल फोर्स होता है और उसके बटे एरिया होता है, इस प्रकार हम इनकी वैल्यू पुट करते हैं। फिर उसके बाद जो ये रेशियो होते हैं दोस्तों साइन थीटा कॉस थीटा के, इनका ए बी बटे ए सी बराबर कॉस थीटा होता है। जैसा कि हम जानते हैं ट्राइंगल के कर्ण बटे आधार, लंब बटे आधार, इस प्रकार साइन कॉस टाइन ये चेंज किए जाते हैं। इस प्रकार हम इन्हें चेंज कर लेते हैं तो हमें sigma theta is equal to sigma x cos square theta plus sigma y sine square theta, ये थीटा एंगल पर नॉर्मल स्ट्रेस मिलती है दोस्तों। अब शेयर स्ट्रेस के लिए हम जो स्ट्रेस एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन लग रहे हैं दोस्तों उन्हें पॉजिटिव, जो क्लॉकवाइज डायरेक्शन लग रहे हैं उनको नेगेटिव काउंट किया है। और जिस फेस पर सरफेस पर ये फोर्स लग रहे हैं दोस्तों उसे एरिया को हमने ले लिया है, एसी पर लग रहे हैं, एसी इंटू टी इसकी ये एरिया हो जाएगा दोस्तों। अब इसको हम आगे सॉल्व करते जाते हैं, इसमें भी वही रेशियो लगेंगे दोस्तों, कॉस साइन फिर से आ जाते हैं इसमें, तो इनको आगे सॉल्व करते जाते हैं। सिग्मा एक्स और वाई इसमें से कॉमन ले लेते हैं दोस्तों, माइनस साइन बाहर रहता है और ये plus two cos theta sine theta हो जाते हैं, तो इसकी जगह हमने दोस्तों साइन टू थीटा रख दिया है, तो हमें टाउ इस प्रकार वैल्यू प्राप्त हो जाती है। इनकी मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू के लिए दोस्तों साइन हो तो साइन की मैक्सिमम वैल्यू पुट कर देंगे दोस्तों, कॉस हो यहाँ दोस्तों तो कॉस हो तो उसके लिए हम जहाँ जिस एंगल पर इनकी वैल्यू मैक्सिमम प्राप्त हो सकती है उन्हें हम मैक्सिमम से प्रदर्शित कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो में दी गई जानकारी आपको समझ में आई होगी। यदि अभी भी कोई आपके कंफ्यूजन रह जाता है, कोई डाउट हो दोस्तों, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं दोस्तों, या फिर कमेंट बॉक्स में आपका कंफ्यूजन छोड़ सकते हैं। हम जल्दी से जल्दी कोशिश करेंगे आपके सवालों का जवाब जो हो दोस्तों बेहतर से बेहतर देने की कोशिश की जाए। यदि आवश्यकता हुई दोस्तों तो आपके लिए हम अलग से वीडियो तैयार करेंगे जिससे आपका हर डाउट क्लियर किया जा सके। चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर कर प्यार बनाए रखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।